हेलो दोस्तो नमस्कार दोस्तो आपको हमारी यूट्यूब चैनल पे स्वागत है दोस्तो चली आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भोजपुरी इंडेस्टी के एक बेस्ट कालाकार चीहां दोस्तो भोजपुरी इंडेस्टी के डायमंड कालाकार गुड्डू रंगीला के बारे में आज के इस वीडियो में जानेंगे गुड्डू रंगिला का घर का है और भोजपुरी इंडेस्ट्री में आने की इनकी पूरी इंट्री और इनके बारे में इनकी पूरी बायोग्रोफी जानेंगे तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं वैसे दोस्तों बात करें गुड्डू रंगिला की तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि गुड्डू रंगिला भोजपुरी इंड़स्टी के एक बेस्ट सिंगर हैं दोस्तों और भोजपुरी इंड़स्टी में एक से एक बड़ बड़ हिट हिट दोस्तों इन्होंने एलबम दिया बतादे कि भोजपुरी इंड़स्टी में साल 1990 से लेकर दोस्तों साल 2010 तक लागातार भोजपुरी इंड़स्टी में इन्हों ने राज किया है और उस दौरान भोजपुरी इंड़स्टी में काफी हिट हिट एलबम इन्हों ने दिया बतादे कि इनकी कुछ hit album की बात करें, जो कि बिहार में इनका album काफी चला और पूरी भोज, पूरी जगत में इनका album के नाम से ही इनको पहचाना जाता है बतादे कि इनका एक काफी हिट एल्बम आया था जिस एल्बम का नाम था तौनी सा जिन्स धीला कर जी हाँ तौनी सा जिन्स धीला कर इनका काफी हिट एल्बम था उसके बाद इनका एक और हिट एल्बम आया हमरा चाही ना कुछ और हमरा हो चाही जी हाँ दोस्तों हमरा चाह जी ना कुछ और हमरा हो चाहिए ये भी एल्बम इनका काफी चला उसके बाद अई हो आतावार के जा जार के ये भी एल्बम इनका काफी चला और बड़े-बड़े सो में इनका ये गाना बसता है वहीं दोस्तों बात करें गुडूरंगिला की केरियर में फिल्म को ले करके त और घायल सेर मुवी में काफी अच्छा इन्होंने किरदार निभाया था वहीं इनकी उम्र की बात करें गुडूरंगिला की तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि भोजपुरी इंड़ेस्टी के डायमंड डाश्टार गुडूरंगिला की उम्र 40 साल की हो चुकी है दोस्तो चलिए अब बात करते हैं गुडूरंगिला के घर के बारे में तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि भोजपुरी इंड़ेस्टी के सुपरस्टार सिंगर गुडूरंगिला का घर जी हां दोस्तों जो कि हमारे सुपरस्टार सिंगर डायमंड डाश्टार सिंगर गुडूरं सब्सक्राइब करके वेल आइकन पर क्लिक कर दिजिए ताकि हर वीडियो का नोट्फिकेशन सबसे पहले आप तक पहुं सके जय हिंद जय भोजपुरी समाद